एक्सरसाइस टैन एफ कोईस्ट नमबर फॉर कोईस्ट नमबर फॉर में हमसे यह कहा जा रहा है कि एक ट्रेन है जो कि स्टेशन को छोड़ती है अपना जर्णी स्राट करने के लिए एक्सरी ट्रेन है और वो अपनी डेस्टीनिशन पर पहुंचती है तीन बज कर 12 मिनट पर यानिके दिन के 3 बज के 12 मिनट पर ये पी अमें हमें बदा आ रहे हैं कि यह दिन के 3 बज रहे यानिके रात के नहीं बज रहे एक ट्रेन अपनी जगह से चलना शुरू करती है आठ पैंटिस पर यानि कि यह उसका डेस्टिनेशन टाइम है और पहुंचती है तीन बच के बारा मिनिट पर यानि यह उसका अराइवल टाइम है और हमें मालूम यह करना है कि जो सफ़र उसने पोरा किया वो कितने घंटों में पोरा किया यानि कि हमें ज़रिन टाइम मालूम करना है सबसे पेहरे हम अपना फॉर्म detecting Ox माला करेंगे जो ज़र्णी में जर्णी के निकालने में हमें काम आएगा और वह है अराइवल टाइम माइनस दिपांच care time A35 value बढ़ी है, 312 चोटी है, अब आपको इसको इतना बढ़ा करने कि इसमें से आप आराम से A35 को माइनस कर सकें, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले 312 को 12 से एट करके, इसको बनाना पड़ेगा आपको 24 hour clock, यह आपके पास 24 hour clock में convert हो चुक है, अब आप 15, 12 में से माइनस कीजे, A35 को, यहां यह देख सकते हैं, आप यह 12 है, 12 में से 35 नहीं जा सकता, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहां से बौरो करना होगा, यानि कि आप एक घंटा यहां से बौरो करेंगे, प्लस 1 hour, यानि कि 60 minutes, 60 minutes आप यहां पर एट करेंगे सबसे बहले, यह 60 minutes आपने एट किये, आंसर आया आपके पास, 15, 72, इस 15, 72 में से आप माइनस करेंगे, तो किस तरह से माइनस करेंगे, 12 माइनस 5, 7, यहां है यह 6, 6 माइनस 3, 3, यह अलड़ी निकल चुका था, यह होगी आपके पास, 14, 14 माइनस 8, 6, यानि कि 6, 37, आपके पास जो आंसर आया, फाइनली आपका, वो आया, 6 hours, 37 minutes, यह आपका टुटल जर्नली टाइम है, जो कि आपसे इस question number 4 में पूछा किया था, अब हम बात करेंगे, question number 5 की, question number 5 में, कुछ इस तरह की बात की जा रही है, कि एन ओवरनाइट ट्रेन लेफ्ट एट 21.55, यानि कि ट्रेन 21.55 पे चलना शुरू होती है, यह इसका डिपाशर टाइम है, और, on a journey that took 9 hours 18 minutes, एक ऐसी जर्नी पे जिसका पूरा जो रास्ता है, वो है 9 घंटे का और 18 minutes का, और आपको यह बताना है, कि यह कितने बज़े तक अपने destination में पहुंचेगी, यानि कि इसका arrival टाइम बताना है हमें, सिंपल हम यहां से स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले हम अपना फॉर्मॉला इस्तिमाल करेंगे, फॉर्मॉला है हमारे पास, arrival time is equal to destination time plus journey, values place कीज़े, destination time है आपके पास, plus journey, 9 hours 18 minutes, अब आप इसको पूरे को minutes में convert करेंगे सबसे पहले, 9 hours 18 minutes, अगर आप चाहें तो इसको minutes में convert कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहें तो आप इसको यू लिख लीज़े, अब इसकी, यहाँ पर calculation perform कीज़े, आपको addition perform करनी है, यह खयाल रखीगा, बताना आपने यह के इसका arrival time क्या रहेगा, जब आप इन दोनों को add करेंगे, तो आपके पास answer आएगा 3073, 12 hour clock में 3073 जैसी कोई चीज़ आपको नहीं मिलेगी, तो आप इसको minus करेंगे 12 से, जब आप इसको 12 से minus करेंगे, 30-12 भी आपके पास answer आएगा 1873, और इस 1873 में से अभी भी यह आपके पास 12 hour में convert नहीं हुआ है, दुबारा आप इसको 12 से minus करेंगे, जब तक कि आपके पास यह value 12 से छोटी ना आए, यह देखें, अब आपके पास value यहाँ पर 12 से छोटी आ चुकी है, या तो आप इसको 2 दफ़ा 12 से minus कीजे, या फिर एक दफ़ा 24 से minus कर दीजे, ताकि यह 12 hour में आ जाए, अब आपके पास जो time आया, वो आया 6 बच के 73 minutes, अब यह इस 673 को भी आप convert कर सकते हैं, मजीद अपने 12 hour clock में, जो कि आपके लिए readable हो, उसके लिए simply आपने यह करना होगा, कि यहाँ पर यह जो 673 है, यह क्योंकि आपके पास 60 से बढ़ाए, इसलिए आप इसको 60 से minus कीजे, 60 से minus करने के बाद इस जगह पर R में one add कर दीजे, जब आपने 73 में से 60 को minus किया तो आपके पास answer आये यह और 7, 60 में से minus के आपने, यहाँ पर आपको one hour add करना होगा, तो आपके पास जो आपको final answer आया, 12 hour clock में वो आया, 7.13, इसके साथ मैं आपको एक बात और भी बताती चलूं, यह 7.13 जब हम लेकर आये तो हमने दो दफ़ा 12 से minus किया, यानि कि हमने 24 से minus क 24 hours पूरा एक दिन मनाते हैं, इससे पहले भी हमने, जब हम question number 3 solve कर रहे थे तो वहाँ भी हमने एक जगा यही किया था, कि 24 को minus करना बढ़ाता हमें, या 12 12 से दो दफ़ा minus करना बढ़ाता इसको 12 hour clock में लेकर आने के लिए, तो उसके हम आगे mention करते है, final answer के आगे, कि यह next day क time है, जब आप पूरा एक दिन निकालते हैं, इसके मतलब यह कि यह next day का time है, इस तरह से आपके पास यह बना 7, 13 minutes और यहां तक आपका यह question number 5 complete होता है